हेलो स्टूडेंट्स, नेक्स्ट हम डिस्कस करेंगे क्वेश्चन नंबर 8 ऑफ एक्सरसाइज 1.2। A vessel contains a mixture of two liquids X and Y in the ratio three ratio five। ठीक है, ये बात समझ में आ गई। अब मैं आपसे ये कह रहा हूं कि भाई एक वेसल के अंदर, अ, जो टू लिक्विड्स है, एक एक्स है एक वाई है, तो दोनों की मुझे वैल्यूज दे रखी है। ओके, तो मैं ये कह रहा हूं आपसे कि अगर उस वेसल के अंदर लिक्विड एक्स की क्वांटिटी पूछूं मैं आपसे इनिशियली, है ना, सुनना, initially quantity of liquid X in vessel कितनी हो जाएगी, थ्री एक्स मान सकता हूं मैं इसको, and quantity of liquid Y in vessel ये कितनी हो जाएगी, फाइव एक्स। मुझे बताओ पहले तो यहां किसी को भी कोई डाउट है क्या? नहीं है, ठीक है, सुनना आगे। अब मैं आपसे ये कह रहा हूं कि 8 litre of mixture are drawn off from the vessel. ठीक है, इस वेसल में से 8 लीटर मैंने मिक्सचर हटा दिया, मिक्सचर हटाया, मिक्सचर में एक्स और वाई दोनों की क्वांटिटी आ जाएगी। तो after 8 litres of mixture are drawn off, अगर मैं उसमें से इसको ड्रॉन ऑफ कर देता हूं तो लेफ्ट, एक सेकेंड, आपके पास जो left quantity of liquid X बचेगी वो कितनी बचेगी, थ्री एक्स में से मुझे माइनस करना है किसका, पहले तो थ्री एक्स में से माइनस करूंगा किसके, एक्स वाले पार्ट को। अब एक्स वाला पार्ट है कितना, एक्स वाला पार्ट कितना होगा, ऊपर तो 3 नीचे टोटल 8, 3 एंड 5 कितना हुआ 8। इसको मुझे मल्टीप्लाई करना है किससे, 8 लीटर से। इसका ही तो 8 वाला पार्ट माइनस करूंगा, इसका ही तो 8 वाला पार्ट माइनस करूंगा क्योंकि मिक्सर है, मुझे पता नहीं है। 8 से 8 चला गया तो कितना बचा मेरे पास, थ्री एक्स माइनस थ्री लीटर बचा। अगला सुनो, left quantity of liquid Y जो बचा वो कितना बचा, फाइव एक्स में से माइनस करूंगा फाइव बाई एट पार्ट को और मल्टीप्लाई 8 लिक्विड के लिए, कितना हो गया ये फाइव एक्स माइनस फाइव लीटर्स। अब मुझे बताओ यहां तक कोई डाउट है क्या? ठीक है, अब इसने आगे एक लाइन और बोली है, and 8 litre of liquid X is filled in the vessel. वापस से इसने बोला है कि 8 लीटर लिक्विड में वापस ऐड कर दो। Again, again 8 litre of liquid X is filled in the vessel. अगर मैं उसको फिल्ड करता हूं तो now Quantity of liquid x become, देखो समझ में आना चाहिए आपको लैंग्वेज कैसे लिख रहा हूं मैं, थ्री एक्स माइनस थ्री के साथ मैंने ऐड कर दिया एट और कितना हो गया ये थ्री एक्स प्लस फाइव हो गया, ये कितना हो गया एट में से थ्री एक्स माइनस थ्री था, इसके अंदर प्लस एट करूंगा तो एट में से थ्री जाएगा फाइव, तो three x plus five litres होगा ये। समझ में आई आपको ये बात क्या कहना चाह रहा हूं मैं? ठीक है भाई, यहां तक समझ में आ गया। अब ये बोल रहा है कि अब इस कंडीशन पे आने के बाद if the ratio of x and y is now become seven ratio ten, how many litres of liquid x and y were contain the vessel. ठीक है, इनिशियली में क्या था, according to question, according to question जो रेशियो है लिक्विड एक्स का एंड वाई का, quantity of liquid X upon quantity of liquid Y, है ना, तो वो क्या होगा मेरे पास, एक्स के लिए हो जाएगा three x plus five and Y के लिए हो जाएगा मेरे पास five x minus five. X and Y के लिए रेशियो कितना दे रखा है मुझे, seven by ten, के five five x minus five, cross multiply करो, सेवन के पास आ जाएगा आपके पास five x minus five, seven five ज़ा थर्टी फाइव एक्स, सेवन फाइव ज़ा thirty five, thirty x fifty, thirty five x minus thirty x उठा के इधर लिया है मैं, फिफ्टी प्लस इधर उठा के लाया तो थर्टी फाइव, कितना बच गया देखो ये थर्टी फाइव में से थर्टी चला गया, कितना बचा ये फाइव एक्स, और फिफ्टी एंड कितना हो गया ये आपके पास एट्टी फाइव, फाइव वन ज़ा फाइव, ठीक है, थ्री फाइव फाइव सेवन ज़ा थर्टी फाइव, तो एक्स का वैल्यू कितना आ गया सेवनटीन आ गया। अब आपसे पूछ क्या रहा था, how many litres of liquid X initially, है ना, तो देखो हम क्या लिखेंगे इसको, initially liquid X equals to, liquid X क्या था मेरे पास, देखो स्टार्टिंग में लिक्विड एक्स था थ्री एक्स, थ्री मल्टीप्लाई सेवनटीन, है ना, फिफ्टी वन लीटर्स हो जाएगा। एंड लिक्विड वाई कितना था मेरे पास, फाइव एक्स था, कितना हो जाएगा फाइव मल्टीप्लाई सेवनटीन, कितना हो गया मेरे पास ये एट्टी फाइव लीटर्स। अब मुझे बताओ क्या समझ में नहीं आया, ये मैंने ब्लॉक बना दिया था ना, ठीक है, क्लियर है सभी स्टूडेंट को। तो ये कंप्लीट हो गया आपका क्वेश्चन नंबर एट, जहां पर हमने लिक्विड्स ऑफ लीटर्स निकाल लिए एक्स एंड वाई के लिए वेसल में, ठीक है, ये कंप्लीट क्वेश्चन नंबर एट।